नमस्कार मेरे प्यारे भाईयों मित्रों यम बह्रों आज मैं आपके सामने हिंदी व्याकरण का पहला पार्ट लेका रहाए हूं तो इसके पहले हम कुछ बताना चाहेंगे आपको कि चैनल को सब्सक्राइब करें इससे आपको जो है मेरे चैनल के सारे अब्डेट मिलते रहे ताकि लोग इससे लाभानवीत हो सकें क्योंकि हिंदी व्याकरण ऐसी चीज़े जो आजकल हर एक्जाम में पूछी जा रही है तो हिंदी के कंप्लेट अध्यान के लिए जो है मेरे सारे वीडियो जावस से देखें चैनल का नम है एक्जाम गुरू इसको सब्सक्राइब क तथा स्थान का बोध होता है ठीक है अर्थात संग्या विश्व में अस्तित्यु की प्रतेक प्रक्रिया का नाम है जो प्राणी पदार्थ धर्म तथा चेतना के रूप में उपलब्ध है ठीक है तो संग्या के भेद देखते हैं कितने होते हैं तो संग्या के पांच भेद होते हैं ठीक है पहला है व्यक्ति वाचक संग्या तो जिससे किसी एक वस्त व्यक्ति या स्थान का बहुत होता है उसे हम व्यक्ति वाचक संग्या कहते हैं जैसे विवेक, गीता, गंगा, हिमालय, आदी, ठीक है, तो विवेक क्या है, एक व्यक्ति का नाम है, तो व्यक्ति वाचक संगया, गीता एक लड़की का नाम, यानि कि एक इंडिवीडुल का नाम है, तो व्यक्ति वाचक संगया, गंगा जो है, एक नदी का नाम है, हिमालय, एक परवत का न तो संबंधियों, व्यवसायों, पदों तथा कारियों, पसुपक्षियों, वस्तूं तथा प्राकृतिक तत्तों के नाम जातिवाचक संग्या के अंतरगत आते हैं उदारण देखिए, भाई, बहन, प्रोफेसर, मनुष्य, नदी, खोड़ा, गाए, पुस्तक, वर्षा, जुआला, मुखी, जैसे सब जातिवाचक संग्या के उदारण हैं यह से हमने बात की संबंधियों की, तो भाई, बहन, यह संबंध के नाम है, ठीक है? पसुपक्ची, तो जैसे पसुपक्ची जो है, यह भी यह से घोड़े की बात कर रहे हैं, तो यह भी जाती है, पसुपक्ची जाती है, तो घोड़े की बात होगी, ऐसा ही कई सारे हैं? अगला है भाव वाचक संग्या तो इसकी परिभासा देखते हैं जिस सब्द से किसी व्यक्ति या वज्टु के गुण या धर्म दसा तथा कारी व्यापार का बोध होता है उसे भाव वाचक संग्या कहते हैं उदाहरन देखते हैं लंबाई, नमरता, मिठास, चाल, समझ, इत्यादि भाव वाचक संग्या की उदाहरन हैं तो प्रतेख पदार्थ का अपना एक ही भाव होता है मनुष्य का भाव जो होता है और मनुष्यत्य होता है पसु की हर्कत पसुत्य तो कहलाती है प्यारे मित्रों, भाव वाचक संग्या के एक सब्द से एक ही भाव का बोद होता है इस कारण ऐसे सब्दों का प्रयोग उसी रूप में होता है भाव वाचक संग्याओं का निर्माड जाति वाचक संग्या, विशेसर, क्रिया, सर्वनाम तथा अव्याय में प्रत्य लगा कर होता है तो एक्जाम में ये पूछ सकता है कि भाव वाचक संग्या जो होती उसका निर्माड कैसे होता है तो जाति वाचक संग्या, विसेसर्ट, क्रिया, सरवनाम, तथा अव्याए जो होते हैं, उन्हें प्रत्य लगा कर जो हता है, भाव वाचक संग्या का निर्माड करते हैं, तो कुछ जाति वाचक उदारण है, जैसे बूढ़ा है, तो बूरा जो है, इससे बना है भुढ़ापा, ठीक है, तो भुढ़ापा क्या है, भाव एक है, भुढ़ापा जो है भाव आजक संग्या हो गई, तो लड़का से लड़क पन बना इसी प्रकार, मित्र से मित्रता बना है, मनु VO से मनुष्य तो बना है कि आरे मित्रों अब हम देखते हैं विसेशन से भाव आचक संग्या का निर्मार तो गर्म जो है वो विसेशन होती है और इससे बना है गर्मी यानि कि जो है ये भाव आचक संग्या में कर्मोर्ड हो गया है कर दां है दो अगला है क्रिया य्में से चherाई का। निर्माड हुआ है ठीक है रोना है रोना क्रिया है जिससे रुलाई यानि कि ये भावाचक संग्या में कर्णवाड हो गया दौड़ना है दौड़ना से दौड़ का निर्माड हुआ है अब सर्वनाम से भावाचक संग्या का निर्माड देखते हैं तो प्यारे मित्रों अपना जो है वो सर्वनाम है जिससे अपना पन बना है निज जो है एक सर्वनाम है जिससे निजत तो बना है ठीक है निजत तो क्या है भाव अचक संग्या है तो ऐसी प्यारे मित्रों अव्याय से भाव अचक संग्या का निर्मार देखते हैं तो दूर जो है वो अव्यय होता है ठीक है इससे बना है दूरी दूरी जो है एक भाव अचक संग्या है अगला है समीब समीब जो है एक अव्यय है और समीब से बना है समीब वत्तु जो की एक भाव अचक संग्या है तो प्यारे मित्रों अब हम देखते हैं समु वाचक संग्या तो इसकी परिभाशा क्या होती है जिस सब्द से वस्त अथवा व्यक्ति की समु अथवा बहुलता का बोध हो उसे समु वाचक संग्या कहते हैं ठीक है उदारन देखते हैं सेना, सेना जो होती एक समू होती है, सभा ये भी एक समू होता है, दल, दल में भी कई लोग जुड़े होते हैं, तो एक समू होता है, ठीक है, संग जो है, इसमें भी कई सारे लोगों की बहुलता होती है, यूनियन होता है, ठीक है, संग इसको बोलते हैं, गुच्छा, मेला भीर बाजार प्रदर्शन रैली हुजूम जुन गिरो आदी ये सारे जो हैं समु वाचक संग्या के अंदर गताएंगे आखरी है द्रब्यवाचक संग्या ठीक है तो जिस सब्द से किसी धातू द्रव तथा ऐसी वस्तूओं जिनें नापा तौला जा सके का बोध हो वो द्रब्यवाचक संग्या कहलाती हैं जैसे दूद, दही, सोना, चांदी, लोहा, लकडी, पानी, टेल, पीतल, तांबा, तेजाब, इत्यादी ठीक है तो दूद को हम नाप सकते हैं ठीक है और दही को भी हम नाप सकते हैं सोना को तोल के नाप सकते हैं ठीक है तोलते हैं उसको कितना वेट है चांदी भी तोल जा सकती कि इसको नाप और तौल से करें ठीक है तो वो द्रब्यवाचक संग्या होती है तो यह सारे जो हैं द्रब्यवाचक संग्या के उदा रहे हैं तो दोस्तों यह वीडियो यहीं समाप होता है तो एब फिर से बताना चाहूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप एवी वीडियो मिस ना कर पाएं लाइक करें वीडियो को इसको वाटसप और फेस्बूक पर सेर करें ताकर जो है यूपी टेट सीटेट, यूपी एसाई, यूपी पीसेस एक्जाम में बैठने जा रहे हैं उनको इस वीडियो का लाद मिल सकी होके धन्यवाद दोस्तों